वेल्कम टो दियाश्यमा शोड दोस्तों आज जानते हैं कि क्या है पेसेक्स और नासा का एतिहासिक ड्रागन स्पेस मिशन तीस मही को दुपहर के एक बच के तेस मिनट इस्टन टाइम जोन पर अमेरिका ने नौ साल बाद स्पेसेक्स क्र्यू ड्रागन मिशन दुआरा अपनी धर्टी से एस्ट्रोनॉट अंतरिक्ष भीजें यह मिशन लाँच हुआ था अमेरिका के शहर प्लोरीडा के कैनेडी स्पेस सेंटर से और इस मिशन का नाम है स्पेसेक्स क्र्यू ड्रागन मिशन कैनेडी स्पेस सेंटर से पहले भी एतिहासिक स्पेस मिशन जैसे अपोलो और तस्पेस शेटल लाँच किये गए है ये SpaceX Crew Dragon Mission जुसका नाम Demo 2 भी रखा गया है इसके दो हिस्से हैं उबर वाला पार्ट है Crew Dragon Spacecraft और नीचे वाला पार्ट है Falcon 9 Rocket पहले ये मिशन 23 मई वेंस्टे को लॉंच होना था लेकिन लॉंच से 15 मिट पहले मौसम खराब होने की वज़े से इस मिशन को अबोर्ट कर दिया गया था इस SpaceX Crew Dragon Mission द्वारा नासा के दो एस्ट्रोनॉट्स बॉब बेंकेन और डग हर्ले को ISS यानि की International Space Station में भीजा गया है इस स्टेशन में यूजिली वो एस्ट्रोनॉट्स जाते हैं जो बायलोजी, केमेस्ट्री, फिजिक, एक्सेक्ट्रों के एक्सपोर्ट होते हैं इस स्पेस मिशन का कोई स्पैसिफिक परपस नहीं है International Space Station के डॉकिंग स्टेशन से जुड़ जाएंगे ये फेलकर नाइम रॉकेट और स्पेसक्राफ्ट दोनों एलन मस्क की कमपनी स्पेसेक्स दुवारा बनाए गए है इसके साथ ही कमपनी स्पेसेक्स एस्ट्रोनोट्स को स्पेस में भेजने वाली वर्ल की पहली प्राइवेट कमपनी बन गई है इससे पहले दुनिया के सभी स्पेस मिशन्स देश की गवर्मेंट्स ही कंट्रोल करती है फ्यू ड्रागन स्पेसक्राफ्ट के डिजाइनिंग ऐसी है कि एक बार में साथ लोगों को अंतरिक्ष में ले जा सकता है लेकिन इस नासा के मिशन के लिए केवल चार सीट सी इंस्टॉल की गई स्पेसक्स स्पेसक्राफ्ट के नीचे वाले पार्ट फेलकन नाइन रॉकेट का काम सिर्फ स्पेसक्राफ्ट को अर्ट की और्बिट तक पहुचाना था Spacecraft को orbit तक पहुचाने के बाद Falcon 9 rocket ने Atlantic Ocean में एक drawn ship पर successfully land किया खास बात यह है कि अब इस rocket के parts के maintenance करके अब इसको अगले missions में reuse किया जा सकता है यह idea Alan Musk का था जब 2011 में America का Space Shuttle Program खतम हुआ था उसके बाद से America अपने astronauts को International Space Station भीजने के लिए Russia के उपर dependent था 2019 तक में NASA ने अपने हर एक astronauts को Russia के Suez Aircraft द्वारा Space Station भीजने के लिए $80 million खर्च किये थे इस mission के successful launch होने से सबसे ज्यादा खूशी का मौका Alan Musk के लिए है क्योंकि उनका man to Mars के mission का सपना साकार हो सकता है Thank you guys for watching my video वीडियो अच्छी लगी हो तो आप चानल को सब्स्राइब करके मुझे सपोर्ट कर सकते हैं तो चलो मिलते हैं मेरी अगली वीडियो में